तो दोस्तों बिना बेल्ट की चूड़ीदार पजामी बनाने के लिए आपको चाहिए सवा दो मीटर कपड़ा, लेकिन अगर किसी की लंबाई ज़्यादा हो या फिर ज़्यादा चूड़ियाँ चाहिए नीचे, उसके लिए आप ढाई मीटर पौने तीन मीटर कपड़ा भी ले सकते हो। फिलहाल मेरे पास सवा दो मीटर कपड़ा है। सवा दो मीटर कपड़ा बिल्कुल पर्याप्त होता है चूड़ीदार पजामी के लिए। कपड़े को मैंने इस प्रकार से डबल बिछा रखा है। डबल बिछाने के बाद दोस्तों चूड़ीदार पजामी बनाने के लिए कपड़े को रखना पड़ता है उरेब, यानी कि इसे आप ट्रायंगल करेंगे तो अपने आप ही उरेब हो जाएगा, क्योंकि चूड़ीदार पजामी हमेशा उरेबी कपड़े की ही बनती है। तो उरेब करने के लिए इसे आपको क्या करना है, ये देखिए, ये आप देख सकते हो इस तरह से जो कपड़ा बिछा हुआ है, ये दोनों के दोनों जो छोर हैं इसको आपने इस प्रकार से उठाना है, ये देखें, और इन दोनों छोरों को आपने उस जगह जाके मिला लेना दूसरे छोर के साथ। ये देखें, यहाँ पर बिल्कुल ट्रायंगल बनाना है आपको इस तरह से। ये देखें, कपड़े की मार्किंग हमेशा आपको उल्टी तरफ ही करनी है, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ये कपड़े का उल्टा वाला हिस्सा है जो मैंने इस प्रकार से रखा हुआ है, ये देखें, ठीक है, आप देख सकते हो ट्रायंगल इसका बन चुका है। कटिंग जब होगी तो ये कपड़ा स्ट्रेच इस प्रकार से हो जाता है। अब दोस्तों इधर से बिल्कुल बराबर है, आप देख सकते हो, लेकिन इधर से कपड़ा छोटा बड़ा है तो उसको मैं इस प्रकार से फोल्ड कर लेता हूँ ताकि जो सारे के सारे जो डाउट्स है आपके सारे क्लियर कर सकूँ। जो छोटा बड़ा कपड़ा है उसको भी आपको काट के पहले बराबर कर लेना है ताकि कटिंग करने में कोई भी दिक्कत ना आए किसी भी तरीके की। ये देखिए, ये जो एक्स्ट्रा जो कपड़ा है ना ये वाला, इसको आप काट के बिल्कुल बराबर कर लें। तो दोस्तों कपड़ा इस समय बिल्कुल बराबर हो चुका है, इधर से भी बिल्कुल बराबर है और नीचे से भी बिल्कुल ये बराबर है। अब जब आप चूड़ीदार पजामी बनाते हो तो सबसे पहले जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है वो पड़ती है मेज़रमेंट की। तो यहाँ पर इसका मेज़रमेंट मैं पहले लिख लेता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ। फ्रेंड्स आप देख सकते हो इसका जो टोटल मेज़रमेंट है वो है छः मेज़रमेंट जो मैंने सारे के सारे लिख लिए हैं। सबसे पहला है लंबाई, लंबाई इसकी अड़तीस इंच है, कमर इसकी चौंतीस है, हिप इसका है छत्तीस साइज, टी फोर थाइज यानी कि जो जांघ का नाप है वो है बाईस इंच, के फोर नी यानी कि घुटना, घुटना इसका सोलह इंच है, और बी फोर बॉटम यानी कि मोहरी, मोहरी इसकी है नौ इंच। केवल छः मेजरमेंट आपको चाहिए। अब जब कपड़े को आप इस प्रकार से बिछा लेते हो तो सबसे पहले जो शुरुआत की जाएगी दोस्तों वो की जाएगी ऊपर से। ऊपर से आपको इस जगह से जो है सबसे पहले एक निशान लगाना है साढ़े तीन इंच पर। ये देखिए, ये साढ़े तीन इंच पर जो सीधा निशान लगाएंगे इस तरह से, ठीक है। इस निशान का मतलब ये होता है कि दोस्तों इस जगह पर ना अगर हम चाहें तो वैसे पूरे में जोड़ लगा सकते हैं, जोड़ तो इसमें लगेंगे, लेकिन अगर आप इस जगह जोड़ लगाते हो तो यहाँ पे कोने वगैरह निकलते रहते हैं, तो कोने ना निकलें, यहाँ से साढ़े तीन इंच पर कट कर लें सीधा। कटिंग करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, अब इसमें आपको लगाना है लंबाई का निशान। लंबाई का निशान आपको क्या करना है ये देखें, जनरली क्या होता है दो इंच हम ऊपर से छोड़ते हैं फोल्ड करने के लिए, लेकिन इसमें हम दो इंच ऊपर नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि दोस्तों जब इसमें जोड़ वगैरह लगते हैं तो ऊपर का जो कपड़ा होता है उरेबी होता है, तो फोल्ड करते समय इसमें झोल आ सकता है। तो इसमें जो जोड़ की पट्टी हम अलग से लगाएंगे। तो आपको क्या करना है, इस जगह से सीधा ही लंबाई का निशान रख लेना है अड़तीस इंच। ये देखिए अड़तीस इंच कहाँ पर आ रहा है, इस जगह पर अड़तीस इंच आ रहा है। ये देखिए इसकी लंबाई अड़तीस है, तो अड़तीस इंच पर सीधा एक निशान लगा लें।
तो आप देख सकते हो यहाँ से लेकर यहाँ तक जो टोटल लंबाई है वो है अड़तीस इंच और ऊपर जो फोल्ड करने के लिए हम अलग से इसमें पट्टी लगाएंगे। अब दोस्तों लंबाई हो चुकी है। लंबाई के बाद सेकंड नंबर पर है कमर। कमर के नाप की अभी हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कमर के नाप की ज़रूरत हमें तब पड़ेगी जब इसमें हम जॉइंट लगाएंगे। उसके बाद आते हैं हिप साइज़ पर। हिप साइज़ दोस्तों हम इसलिए लेते हैं ताकि इसका जो क्रोच एरिया यानी कि जो आसन है हम निकाल सकें। तो चूड़ीदार पजामी का आसन निकालने का बिल्कुल सिंपल फार्मूला है। जो भी हिप साइज़ होता है उसका आपको वन फोर्थ यानी कि एक चौथाई करने के बाद उसमें साढ़े तीन इंच ऐड करना होता है। तो इसका हिप साइज छत्तीस है तो छत्तीस का आधा होता है अट्ठारह और अट्ठारह का आधा होता है नौ। तो ये देखिए यहाँ से नौ चौक छत्तीस और साढ़े तीन इंच आपको एक्स्ट्रा लेना है। ये देखिए ये इसका आसन निकालने का तरीका है जब आप कोई चूड़ीदार पजामी बनाते हो तो ये देखें बिल्कुल सीधा आपको इस तरह से स्ट्रेट लाइन खींचनी है। तो ये इसका क्रोच एरिया निकल चुका है। हिप के बाद दोस्तों आते हैं थाइज पे। थाइज इसका जो नाप है दोस्तों वो है बाईस इंच। तो बाईस का आधा कितना होता है ग्यारह। इस जगह आपको ग्यारह इंच पे एक निशान लगाना है। ये देखिए ये उसकी थाइज हो गई। थाइज के बाद दोस्तों घुटना, घुटना इसका है सोलह इंच। अब घुटने का निशान आपको लगाना किस जगह पर, ये बड़ा कंफ्यूजन होता है। इस कंफ्यूजन को दूर करने का बिल्कुल सिंपल तरीका है। ये देखिए जो भी आपकी लंबाई है, जैसे लंबाई अड़तीस है, अड़तीस का आधा कितना होता है, अड़तीस का आधा होता है उन्नीस, और इसमें आपको दो इंच और कम करना है। ये देखिए दो इंच मैं कम कर देता हूँ, ये देखिए ठीक है। इस तरीके से आपको घुटने का निशान लगाना है। अब दोस्तों ये दो इंच का क्या फार्मूला है, क्या सीन है, इस चीज़ को मैं थोड़ा आपको क्लियर कर देता हूँ। एक्चुअली होता क्या दोस्तों, जिस जगह पर जो लास्टिक होती है यानी जो कमर होती है, हम जहाँ पर पजामी को बांधते हैं वहाँ से लेकर घुटने तक की लंबाई अलग होती है और घुटने से लेकर पैर तक की जो लंबाई है वो अलग होती है। मेरा कहने का मतलब ये है कि घुटने से लेकर पैर तक की जो लंबाई वो ज़्यादा होती है और कमर से लेकर घुटने तक की जो लंबाई कम होती है। तो इस इसलिए दोस्तों आपको जो भी लंबाई होती है, लंबाई का आधा करने के बाद ऊपर दो इंच एक निशान लगाना है ताकि जो लेग्स की लंबाई है, जो टांगों की लंबाई है, वहाँ पर हम घुटने का निशान लगा सकें। बिल्कुल सिंपल सा ये फार्मूला है। अब दोस्तों ये जो मैंने निशान लगाया है दो इंच ऊपर, यानी कि दो इंच ऊपर कैसे, ये देखें अड़तीस लंबाई, अड़तीस का आधा उन्नीस और उन्नीस में से दो इंच ऊपर आपको निशान लगाना है और इस निशान पर आपको लगाना है घुटने का निशान। घुटना इसका है सोलह इंच, तो सोलह का आधा कितना होता है, सोलह का आधा होता है आठ। ये आठ इंच पे आपको इस प्रकार से निशान लगा लेना है। इसके बाद दोस्तों आते हैं नीचे मोहरी पर। मोहरी इसकी है बी फोर बॉटम, यानी मोहरी है इसकी नौ, तो नौ का आधा कितना होता है साढ़े चार। इस साढ़े चार पे निशान आपको लगाना है। अब आपको उठानी है शेप पट्टी और शेप पट्टी की मदद से इस प्रकार से इन निशानों को आपस में मिलाएंगे और इस निशान को आपने ऊपर इस प्रकार से लेकर जाना है, ठीक है। अब दोस्तों ये होगी सारी की सारी लंबाई। अब इसके अलावा हमारे पास ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा बच रहा है ना, अब इस एक्स्ट्रा कपड़े के बन जाएंगी आपकी चूड़ियाँ, ठीक है। सवा दो मीटर कपड़ा है, ज़्यादा लंबी इसकी चूड़ियाँ में नहीं बन पाएंगी, लेकिन अगर आपको ज़्यादा चूड़ियाँ चाहिए तो उसमें आप ढाई मीटर कपड़ा यूज़ कर सकते हो, लेकिन फिर भी काफ़ी चूड़ियाँ बन जाएंगी, लगभग ये दस इंच के करीब जो है चूड़ियाँ बन जाएंगी। अब यहाँ से क्या करना है आपको, ये जो निशान है दोस्तों, ये मैं जो लगाया है, इस निशान पे तो फिटिंग की सिलाई आ जाएगी, और इसके अलावा जो आपने कटिंग करनी है, कटिंग के लिए आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा मार्जिन रखना है। कैसे, ये देखें, लगभग एक इंच डेढ़ इंच आप एक्स्ट्रा कपड़ा इधर रखें सिलाई लगाने के लिए। तो फ्रेंड्स ये देखिए, इस प्रकार से आप देख सकते हो अभी नीचे का काम कंप्लीट हो चुका है। अब इसमें बात करते हैं ऊपर की तरफ। ये देखिए यहाँ से बिल्कुल ये बराबर है, चार यहाँ पर, ठीक है, हमें चार जोड़ लगाने। तो चार जोड़ लगाने के लिए आपको क्या करना है, ये जो कपड़ा है ना हमारे पास, ये साइड से जो कपड़ा बच रहा है, इन चारों कपड़ों को आपने इस प्रकार से रखना है बिल्कुल बराबर, ठीक है। ये देखिए इधर से, और यहाँ पर आपको लगाना है जोड़। जोड़ कैसे लगाना है, इनको बिल्कुल बराबर देखें, ये देखिए एक दो, और यहाँ से ये कपड़ा जॉइंट, इसको बाद में अलग कर लेंगे। तो टोटल चार जोड़ हैं ये, इसको इस प्रकार से रखना है बिल्कुल बराबर। ये देखें, इसके सामने रखेंगे इस तरह। अब दोस्तों बात करते हैं इसकी कमर की। तो कमर का निशान आपको किस प्रकार से लगाना है, सबसे पहले आपको ये देखिए इस प्रकार से सीधा स्केल रखें और ये निशान आपको इस प्रकार से लगाना है। कहीं से कपड़ा ये छोटा बड़ा है तो इसको इक्वल हो जाएगा बाद में काटने के बाद। कमर चौंतीस है तो चौंतीस का आधा कितना होता है, चौंतीस का आधा होता है दोस्तों सत्रह, और सत्रह का आधा साढ़े आठ। ये साढ़े आठ पे निशान लगा लिया, ये इसकी फिक्स कमर है। लेकिन दोस्तों हमने इसके अंदर लगानी है लास्टिक, तो लास्टिक लगाने के लिए हमें एक्स्ट्रा मार्जिन चाहिए। तो मार्जिन के लिए आपको कम से कम चार इंच एक्स्ट्रा ये एक निशान लगाना है। और ये टोटल यहाँ से कितना हो गया, यहाँ से लेकर यहाँ तक ये हो गया लगभग साढ़े बारह इंच, ठीक है। तो इसी प्रकार से बिल्कुल नीचे साढ़े बारह इंच पे एक निशान लगाएं, ये देखिए, और सीधा इसे इस प्रकार से नीचे लेकर जाएं आप, ये देखिए, ठीक है। बहुत ही आसान है, बहुत ही ईजी है। इस तरह से देखिए इसकी मैं कटिंग करता हूँ और ये जो कपड़ा है जॉइंट है, इसको अलग कर लेते हैं। तो अब आप देख सकते हो इस तरह से ये चार जोड़ इसके इस प्रकार से लग जाएंगे। और इसमें ऊपर जोड़ लगाने के लिए हमें क्या चाहिए, ऊपर जोड़ लगाने के लिए भी हमें एक पट्टी चाहिए, तो आपको वो पट्टी की भी कटिंग कर लेनी है। ये देखें इस तरह से पट्टी आपको लेनी है ढाई इंच। ये दो पट्टियाँ दोस्तों मैंने इसलिए काटी हैं, अगर मान लो कम रह जाए तो उसमें हम जोड़ लगा के भी इसको फोल्ड कर सकते हैं। मैं आपको थोड़ा सा एग्जांपल दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये जो पट्टी है टोटल ढाई इंच की है, इसे इसमें हम जोड़ लगाएंगे जब इस तरीके से आधा इंच इसमें चली जाएगी मार्जिन में, तो दो इंच की जो पट्टी बचेगी वो अंदर हमारी फोल्ड हो जाएगी। अब दोस्तों इसमें एक काम और रह गया जो सबसे इम्पोर्टेंट है। जब भी कभी आप इस तरह से चूड़ीदार पजामे की कटिंग करो तो म्यानी का ज़रूर ध्यान रखें, आपको म्यानी ज़रूर लगानी है। ये देखिए म्यानी काटना बिल्कुल आसान है, कपड़ा डबल है, इसको इस प्रकार से पकड़ा।
और आप देख सकते हो ये जो म्यानी है, म्यानी आपको एक अंदाजे से काटनी है, इसका कोई सटीक फार्मूला नहीं है, कोई बस जनरली साढ़े चार इंच चौड़ी या पाँच इंच चौड़ी आपको म्यानी लेनी है। ये देखिए ये लगभग पाँच इंच चौड़ी म्यानी है और इसकी जो लंबाई है लगभग सात इंच के करीब आपको रखनी है। और ये जो म्यानी है दोस्तों, ये देखिए इस प्रकार से पहले जोड़ लगेंगे। जोड़ लगाने के बाद ये जो म्यानी आपकी इस जगह पर आसानी से आ जाएगी, आसन में बिल्कुल भी खिंचाव नहीं आएगा। तो दोस्तों कटिंग मैंने पजामे की कर ली है। अब इसके सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले जब आपने इसकी सिलाई करनी है, सिलाई करना बहुत ही आसान है। सबसे पहले ये देखिए इसे इस प्रकार से खोल लें, ठीक है, दो पल्ले हैं ये। और रही बात जोड़ की, टोटल चार जोड़ हैं ये, ठीक है। आपको एक जोड़ इधर लगाना है इस प्रकार से, एक जोड़ आपको इधर लगाना है, ठीक है। ये जोड़ इसी प्रकार से दूसरी तरफ भी आपको जोड़ लगा लेना है। जोड़ बहुत आसानी से आपके लग जाएंगे, सीधी सिलाई लगानी है। और चारों जोड़ लगाने के बाद दोस्तों फिर मैं आपको बताऊंगा इसमें म्यानी कैसे लगानी है। तो दोस्तों आप देख सकते हो इसमें मैंने इस प्रकार से दो ये जॉइंट थे जो लगा लिए हैं, दो जॉइंट इधर लगा लिए हैं और दो जॉइंट मैंने इस तरफ भी लगा लिए हैं। अब जॉइंट लगाने के बाद दोस्तों अब आपको उठानी है म्यानी। तो ये देखिए म्यानी लगाना बहुत आसान है। म्यानी को आपने इस प्रकार से रखना है। ये देखिए बड़ा वाला जो हिस्सा है चौड़ा वाला वो आपका नीचे की तरफ रखना है आपको, और जो पतला वाला हिस्सा है कॉर्नर वाला वो आपने ऊपर की तरफ रखना है। सीधी सिलाई आपको यहाँ पर लगानी है इस प्रकार से, ये देखिए, ठीक है। और इसी प्रकार से ये जो म्यानी है आपको दूसरी तरफ भी इस प्रकार से रखते हुए सीधी सिलाई यहाँ पर लगा लेनी है। ये सिलाई लगाने के बाद फिर मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों आप देखते हो ये जो म्यानी है, म्यानी को इस तरह से मैंने लगा लिया है, एक ही पल्ले में लगाया है। अभी दूसरे पल्ले में जो हम जब सिलाई लगाएंगे तो अब अपने आप उसमें एडजस्ट हो जाएगी। अब म्यानी लगाने के बाद दोस्तों इसमें हमने ऊपर लगाना है जॉइंट। ये जो पट्टी काटी थी ना मैंने, इस पट्टी को आपने इस प्रकार से रखना है, सीधी सिलाई आपको लगानी है। सीधी सिलाई लगाने के बाद ये जो पट्टी आपकी इस प्रकार से अंदर की तरफ चली जाएगी। अब दोस्तों सीधी सिलाई लगाना बहुत आसान है। सीधी सिलाई लगाने के बाद इसके ऊपर आपको एक किनारे की भी सिलाई लगा लेनी है ताकि मार्जिन सारा सारा अंदर की तरफ रहे। तो पट्टी लगाते हैं, उसके बाद दोस्तों फिर इसकी जो साइड के हिस्से हैं यानी जो क्रोचेरी वाली सिलाई है वो मैं आपको बताऊंगा कैसे लगानी है। तो दोस्तों ये देखिए इस प्रकार से जो जोड़ है इस जोड़ को मैंने लगा लिया है और ये जोड़ आपका इस प्रकार से अंदर की तरफ चला जाएगा। दोनों ही पल्लों में मैंने इस जोड़ को लगा लिया है, आप ये देख सकते हो, ठीक है। जोड़ लगाने के बाद दोस्तों अब इस पल्ले को आपने इसके ऊपर रखना है, ये देखिए, ठीक है। अब आपको क्या करना है, यहाँ से सिलाई की स्टार्टिंग करनी है। सिलाई आप चाहे ऊपर से स्टार्ट कर लो चाहे नीचे से कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। इधर से म्यानी इसमें लगी पड़ी है और इधर से म्यानी इसमें अपने आप ही एडजस्ट हो जाएगी, लग जाएगी। ये सिलाई आपको बिल्कुल सीधी इस तरह से लगा लेनी है। दोनों तरफ ही आपको सिलाई लगा लेनी है और सिलाई लगाने के बाद इसका आगे का काम मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से आपको सिलाई लगा लेनी है। दोनों तरफ मैंने सिलाई लगा ली है और सिलाई लगाने के बाद जब आप इसे इस प्रकार से सीधा करोगे तो आपको ये देखिए म्यानी इस प्रकार से नज़र आएगी, म्यानी इसमें लग चुकी है। और म्यानी लगाने के बाद दोस्तों ये देखिए एक तरफ से तो बिल्कुल पूरी सिलाई लगाई है और एक तरफ से मैंने इस प्रकार से इसको बोलते हैं चिड़िया, इस चिड़िया को मैंने बना लिया जो कि बहुत आसान है। अब दोस्तों इस चिड़िया को बनाने के बाद क्या करना है आपको, ये देखिए ये जो मैंने पट्टी लगाई थी ना ऊपर, आप देखिए तो पट्टी बिल्कुल भी स्ट्रेच नहीं है, लेकिन नीचे का कपड़ा स्ट्रेच है। अगर इस जोड़ को मैं इसके साथ ही कटिंग कर देता तो यहाँ पर जब हम इस नेफे को फोल्ड करते हैं तो यहाँ पर क्या बहुत ज़्यादा झोल आता है, लेकिन जब आप इसे पट्टी को फोल्ड करोगे तो बिल्कुल भी झोल नहीं आएगा, एकदम से बिल्कुल सीधे तरीके से इसका नेफा फोल्ड हो जाएगा। नेफा को फोल्ड करने के बाद आगे का प्रोसीजर मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हो इसका जो नेफा है बहुत ही सावधानी पूर्वक बिल्कुल सफाई से मैंने फोल्ड कर लिया है, इसमें कोई भी झोल नहीं है। नेफे को फोल्ड करने के बाद दोस्तों अब आते हैं नीचे की तरफ। नीचे बिल्कुल आसान है, ये देखिए इसको नीचे से आपने बस इतना सा फोल्ड करना होता है, सिर्फ आधा इंच के करीब। और उसको फोल्ड करने के बाद दोस्तों हमें बहुत आसानी से ये देखिए आपको निशान दिख रहे हैं, इस निशान के ऊपर ही आपको सिलाई लगानी है। एक तरफ इसमें निशान होते हैं और दूसरी तरफ इसमें आप निशान लगा सकते हो, जो कि बहुत ही आसान है। ये देखिए जितनी दूरी यहाँ से है इतनी ही दूरी पे आपको बस निशान लगाना है। बस एक चीज़ का ध्यान रखना है, जब आप इसके नीचे जो सिलाई लगाते हो ना ये वाली, इस सिलाई को बिल्कुल सीधी नहीं लेके जाना, इस सिलाई को हल्का सा बस आपने अंदर की तरफ घुमाना है। ये देखिए इस, इस जगह मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें इस सिलाई को बिल्कुल सीधा नहीं लेके आना, इसको हल्का सा बस थोड़ा सा इस तरह से नीचे घुमा देना है ताकि नीचे पैर में थोड़ी सी लूज़ रहे, चढ़ाने में दिक्कत ना रहे। तो दोस्तों इस प्रकार से इस काम को पहले मैं कर लेता हूँ। लास्ट का इसका जो काम होगा लास्टिक डालने का, वो मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो उस प्रकार से ये जो गिदरी की जो सिलाई होती है ये मैंने लगा ली है। और वैसे देखा जाए तो पजामी तो कंप्लीट हो चुकी है। अगर आपको इसमें लास्टिक नहीं लगानी तो आप इसमें नाड़ा भी डाल सकते हो, लेकिन दोस्तों हम इसमें लास्टिक लगाएंगे। लास्टिक लगाने का बिल्कुल सिंपल तरीका ये है, देखिए कमर है इसकी चौंतीस, तो जो भी आपकी कमर होती है कमर से आपको लगभग तीन या फिर चार इंच लास्टिक कम लेनी है। तो ये देखिए टोटल मेरे पास लास्टिक है, ये ये लगभग तैंतीस इंच की लास्टिक है, ठीक है। हमारी जो कमर है दोस्तों वो है चौंतीस, तो चौंतीस में से अगर हम तीन कम करते हैं तो ये देखिए चौंतीस यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। तो चौंतीस में से अगर तीन कम करते हैं तो वो बनता है इकतीस इंच, ठीक है। तो आप तीन या फिर चार इंच कम कर सकते हो, इससे ज़्यादा आपको कम नहीं करना। तो इसमें से अगर आप तीन इंच कम करते हो तो इकतीस इंच की लास्टिक हम इसमें लगा देंगे। तो ये देखिए इस प्रकार से आपको लास्टिक लगानी है। सिंपल फार्मूला ये है दोस्तों, सीधी सी बात यह है कि जितनी भी कमर आपकी होती है कमर में से आपको तीन या फिर चार इंच लास्टिक कम लेनी है। अब इस लास्टिक को लगाना बहुत ही आसान है, आपको लेनी है एक सेफ्टी पिन। ये देखिए सेफ्टी पिन के अंदर आपको इस प्रकार से लास्टिक को पकड़ना है। ये इसको मैंने इसके अंदर सेट कर लिया है। अब ये जो मैंने जगह बनाई थी इस जगह से एक जगह से लास्टिक को डालेंगे और दूसरी जगह से इसको निकाल लेंगे। तो दोस्तों देखिए लास्टिक मैंने इस प्रकार से लगा ली है। अब इस लास्टिक के दोनों छोर इनको आपस में इस प्रकार से रखते हुए आपने सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने के बाद इसके अंदर चला जाएगा और इसका जो आगे का प्रोसीजर है वो मैं आपको बताता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए इस प्रकार से जॉइंट मैंने लगा लिया है। जॉइंट को लगाने के बाद ये लास्टिक आपकी इस प्रकार से अंदर की तरफ चली जाएगी। अब जो उसमें सबसे बड़ा जो है इशू वो ये है कि लास्टिक नज़र आ रही है, लास्टिक नज़र नहीं आए उसके लिए आपको क्या करना है, ये देखिए इस प्रकार से जो ओपन स्पेस है ना इसको इसके ऊपर आपने थोड़ा सा चढ़ा लेना है और यहाँ पर आपने एक सिलाई लगानी है। देखिए सिलाई लगाने से क्या है कि ये ओपन स्पेस इसका बंद हो जाएगा।
ठीक है। अब दोस्तों इसी जगह से आपको इसके बिल्कुल बीचों बीच सेंटर में लगानी है सिलाई, जो कि बहुत ही आसान है। ये देखिए इस तरह से गैदर्स को उस तरफ सरकाना है और लास्टिक को आपने ऐसे खींचना है, ठीक है। और कई बार मैं बता चुका हूँ लास्टिक लगाने का तरीका, जो कि बहुत आसान है। ये देखें इसी तरह से इस सिलाई के क्रम को आपने जारी रखना है। ये देखिए इस प्रकार से पहले गैदर सरकाएं, ठीक है, पीछे से भी आपको खींचते हुए चलना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो लास्टिक इसके अंदर मैंने लगा ली है। लास्टिक लगाने के बाद दोस्तों अब इसके अंदर सिर्फ एक काम रह गया है, वो है इसकी इंटरलॉक और इसकी प्रेस। और इंटरलॉक और प्रेस करने के बाद हमारी ये जो चूड़ीदार पजामी है, जो कि बिना बेल्ट के हमने बनाई है, पहनने के लिए बिल्कुल रेडी है। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो, जिसमें मैंने आपको बताया किस प्रकार से आप बिना बेल्ट की एक लैगी बना सकते हो, एक चूड़ीदार पजामी बना सकते हो। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.